प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
19 जुलाई बुधवार। पहला पाठ निर्गमन ग्रंथ अध्याय तीन वचन संख्याएँ एक से छः, नौ से बारह तक। मूसा ने अपने ससुर मिद्यान के याजक यित्रो के भेड़ें चराया करता था। वह उन्हें बहुत दूर तक उजाड़ प्रदेश में ले जाकर ईश्वर के पर्वत होरेब के पास पहुँचा। वहाँ उसे झाड़ी के बीच में से निकलती हुई आग की लपट के रूप में प्रभु का दूत दिखाई दिया। उसने देखा कि झाड़ी में तो आग लगी है, किंतु वह भस्म नहीं हो रही है। मूसा ने मन में कहा कि यह अनोखी बात निकट से देखने जाऊँगा और यह पता लगाऊँगा कि झाड़ी भस्म क्यों नहीं हो रही है। निरीक्षण करने के लिए उसे निकट आते देखकर ईश्वर ने झाड़ी के बीच में से पुकार कर उससे कहा, मूसा, मूसा। उसने उत्तर दिया, प्रस्तुत हूँ। ईश्वर ने कहा, पास मत आओ, पैरों से जूते उतार दो, क्योंकि तुम जहाँ खड़े हो वह पवित्र भूमि है। ईश्वर ने फिर से कहा, मैं तुम्हारे पिता का ईश्वर हूँ, इब्राहिम, इसहाक तथा याकूब का ईश्वर। इस पर मूसा ने अपना मुख ढक लिया, कहीं ऐसा ना हो कि वह ईश्वर को देख ले। प्रभु ने कहा, मैंने इस्राएलियों की पुकार सुनी और उन पर मिस्रियों का अत्याचार देखा, इसलिए मैं तुम्हें फिरौन के पास भेजता हूँ।
तुम मेरी प्रजा इस्राएल को मिस्र देश से बाहर निकाल लाओ। मूसा ने ईश्वर से कहा, मैं कौन हूँ जो फिरौन के पास जाऊँ और इस्राएलियों को मिस्र देश से बाहर निकाल कर ले जाऊँ? ईश्वर ने उत्तर दिया, मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, मैंने तुमको भेजा है। तुम्हारे लिए इसका प्रमाण यह होगा कि जब तुम इस्राएल को मिस्र से निकाल लाओगे तो तुम लोग इस पर्वत पर प्रभु की आराधना करोगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 11 वाक्य 25 से 27 तक। उस समय ईसा ने कहा, पिता स्वर्ग और पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरी स्तुति करता हूँ, क्योंकि तूने इन सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाकर निरे बच्चों पर प्रकट किया है। हाँ पिता, यही तुझे अच्छा लगा। मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौंपा है। पिता को छोड़कर कोई भी पुत्र को नहीं जानता। इसी तरह पिता को कोई भी नहीं जानता, केवल पुत्र जानता है, और वही जिस पर पुत्र उसे प्रकट करने की कृपा करे। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ निर्गमन ग्रंथ के अध्याय 3 से लिया गया था। आज के पाठ में आपने मुक्ति के इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना के बारे में सुना। अपनी प्रजा इस्राएलियों को मिस्र देश की गुलामी से छुड़ाने के लिए ईश्वर मूसा को बुलाता है। निर्गमन ग्रंथ के अध्याय 2 में आप पढ़ेंगे कि मूसा फिरौन के डर से मिस्र देश से भाग गया था और मिदियान में जाकर वहां के पुरोहित की पुत्री के साथ विवाह करके गृहस्थ जीवन जी रहा था, सुरक्षामय जीवन जी रहा था। लेकिन ईश्वर ने मूसा को अपनी ओर आकृष्ट किया। आज के पाठ में आपने सुना, मूसा अपने ससुर मिदियान के याजक यित्रो की भेड़ें चराया करता था। वह उन्हें बहुत दूर तक उजाड़ प्रदेश में ले जाकर ईश्वर के पर्वत होरेब के पास पहुंचा।
वहां उसे झाड़ी के बीच में से निकलती हुई आग की लपट के रूप में प्रभु का दूत दिखाई दिया। उसने देखा कि झाड़ी में तो आग लगी है, किंतु वो भस्म नहीं हो रही है। मूसा ने मन में कहा कि यह अनोखी बात निकट से देखने जाऊंगा और ये पता लगाऊंगा कि झाड़ी भस्म क्यों नहीं हो रही है। निरीक्षण करने के लिए उसे निकट आते देखकर ईश्वर ने झाड़ी के बीच में से पुकार कर कहा, मूसा मूसा। उसने उत्तर दिया, प्रस्तुत हूं। ईश्वर ने कहा, पास मत आओ, पैरों से जूते उतार दो, क्योंकि तुम जहां खड़े हो वह पवित्र भूमि है। प्रभु ईश्वर ने मूसा को अपनी ओर आकृष्ट किया, होरेब पर्वत तक मजबूरन लेके आया। निर्जन प्रदेश के पार होरेब पर्वत तक लेके आया। ईश्वर वहां पर मूसा के इंतजार में था। हम पढ़ेंगे होशेया के ग्रंथ के अध्याय दो वाक्य चौदह में लिखा हुआ है, मैं उसे लुभाऊंगा और निर्जन प्रदेश ले जाऊंगा और वहां पर उसे सांत्वना भरा शब्द दूंगा। हम राजाओं के पहले ग्रंथ के अध्याय उन्नीस में नबी एलिय्याह के बारे में पढ़ते हैं, उसके वाक्य तीन से कि नबी एलिय्याह निर्जन प्रदेश चला जाता है और निर्जन प्रदेश के कोने में झाड़ के नीचे लेट जाता है और एकांत में वो ईश्वर से कहता है कि मैं जीना नहीं चाहता, मैं मरना चाहता हूं, मैं थक गया हूं। और उस एकांत में, निर्जन प्रदेश के उस कोने में ईश्वर ने एलिय्याह को अपने प्रेम का एहसास कराया। ईश्वर हमारे साथ भी कभी-कभी ऐसा ही करता है, हमें एकांत में ले जाता है और हमसे सांत्वना भरी बातें बताता है। ईश्वर से मिलने के लिए मूसा को निर्जन प्रदेश पार करके होरेब पर्वत तक पहुंचना पड़ा। ईश्वर मूसा के इंतजार में वहां पे बैठा था और मूसा ईश्वर की ओर आकृष्ट हो जाता है। वहां पहुंचने पर ईश्वर ने मूसा को एक दिव्य दृश्य दिखाया। झाड़ी में से आग की लपटें निकल रही हैं, लेकिन झाड़ी नहीं जल रही है। पूरी बाइबल में हम पढ़ेंगे, ईश्वर लोगों को चुनते समय उनको अपनी ओर आकृष्ट करने के लिए, अपनी उपस्थिति का एहसास कराने के लिए ऐसे दिव्य दृश्य दिखाते हैं। ऐसे दिव्य दृश्य दिखाता है या चमत्कार दिखाता है। ईश्वर ने ऐसा ही किया और उस दिव्य दृश्य को देखने के लिए, नजदीक से देखने के लिए, अद्भुत दृश्य को नजदीक से देखने के लिए मूसा आगे बढ़ता है तो आवाज आती है, मूसा मूसा अपने जूते उतार दो, क्योंकि तुम जिस भूमि पर खड़े हो वो पवित्र भूमि है। हम स्तोत्र 15 और स्तोत्र 24 में पढ़ते हैं, कौन प्रभु के पर्वत पर चढ़ सकता है, कौन प्रभु के निवास स्थान में रह सकता है? वही जो निर्दोष जीवन जीता है, पवित्र है। ईश्वर के करीब जाने के लिए हमें पवित्र होना जरूरी है। प्रभु ने मूसा से कहा, जूते उतार दो, और आगे प्रभु उसको अपनी ओर आकृष्ट करता है। आगे प्रभु मूसा को एक कार्य सौंपता है। वाक्य 9 से हम पढ़ेंगे, ईश्वर ने मूसा से कहा, मैंने इस्राएलियों की पुकार सुनी और उन पर मिस्रियों का अत्याचार देखा, इसलिए मैं तुम्हें फिरौन के पास भेजता हूं। तुम मेरी प्रजा इस्राएल को मिस्र देश से बाहर निकाल लाओ। मूसा ने ईश्वर से कहा, मैं कौन हूं जो फिरौन के पास जाऊं और इस्राएलियों को मिस्र देश से बाहर निकाल जाऊं? मूसा ने कहा, इतना बड़ा कार्य करने के लिए मैं कौन हूं? प्रभु तू जानता है कि मैं वहां से भाग के चले आया हूं। फिरौन के डर से मैं मिदियान प्रदेश में रह रहा हूं। तू जानता है कि मैं कितना डरा हूं, कितना कमजोर हूं। जवाब में प्रभु ने क्या कहा? ईश्वर ने उत्तर दिया, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। इतना बड़ा कार्य ईश्वर मूसा को देता है और ईश्वर कहता है कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। हम बाइबल में देखेंगे कि प्रभु जिन जिन लोगों को बुलाते हैं उनसे कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। प्रभु का सान्निध्य, प्रभु की उपस्थिति ही एक विश्वासी के लिए, एक दास दासी के लिए, एक मसीह के लिए सबसे बड़ी शक्ति है, शस्त्र है, निधि है, खजाना है। इतना बड़ा कार्य मूसा को देता है, मूसा पर सौंपता है, इस्राएलियों को मिस्र देश से छुड़ाकर कनान देश ले आना। इतने बड़े कार्य को करने के लिए प्रभु क्या शक्ति देता है? मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, मेरी उपस्थिति तुम्हारे लिए सबसे बड़ी शक्ति होगी। म-, हम मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 28 में पढ़ते हैं, वाक्य 19 में प्रभु अपने शिष्यों से कहते हैं, संसार के कोने-कोने में जाकर सभी राष्ट्रों को शिष्य बनाओ।
वाक्य बीस में प्रभु कहते हैं, याद रखो संसार के अंत तक मैं तुम्हारे साथ हूं। यह एक विश्वासी, एक मसीही, एक दास दासी की शक्ति है, शस्त्र है। ईश्वर ने उत्तर दिया, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, मैंने तुमको भेजा है, तुम्हारे लिए इसका प्रमाण यह होगा कि जब तुम इसराइल को मिस्र से निकाल लाओगे तो तुम लोग इस पर्वत पर प्रभु की आराधना करोगे। यानी प्रभु कहते हैं कि मैंने जो कहा सो कहा, ऐसा होगा, करो, आगे बढ़ो। और आज का सुसमाचार मत्ती के सुसमाचार के अध्याय ग्यारह से लिया गया था। हम जानते हैं कि प्रभु यीशु ने किस तरह के लोगों को अपने शिष्य चुना, विशेष करके बारह प्रेरित किस तरह के लोग थे। समाज की दृष्टि में, संसार की दृष्टि में तुच्छ, नगण्य। प्रभु ने जानबूझकर प्रार्थना के बाद ऐसे लोगों को चुना। ये ईश्वर की योजना है। आज के पाठ में आपने सुना, प्रभु कहते हैं, पिता स्वर्ग पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरी स्तुति करता हूं क्योंकि तूने इन सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाकर मेरे बच्चों पर प्रकट किया है। हाँ पिता, यही तुझे अच्छा लगा। प्रभु यीशु स्वर्गीय पिता की ओर अपनी आंखें उठाकर कहते हैं, पिता मैं तुझे धन्यवाद देता हूं क्योंकि तूने इन सब बातों को, ईश्वर के राज्य के रहस्यों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाया और मेरे बच्चों पर प्रकट किया। देखिए, एक होता है भौतिक ज्ञान और दूसरा होता है आध्यात्मिक ज्ञान। जिस बुद्धि से हम भौतिक ज्ञान प्राप्त करते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए वो बुद्धि काफी नहीं है। उसके लिए एक अलग प्रकार की बुद्धि की आवश्यकता है, जिसमें विश्वास है, जिसमें श्रद्धा है, और जिनके अंदर ऐसी बुद्धि होती है उनको प्रभु यीशु बच्चे कहते हैं। ये बच्चे कौन होते हैं? बच्चे वे होते हैं जो दूसरों पर आश्रित है, जो दूसरों पर आश्रित है, दूसरों पर भरोसा रखते हैं। बच्चे जैसे लोग वे लोग होते हैं जो ईश्वर पर आश्रित हैं, ईश्वर पर भरोसा रखते हैं, ईश्वर की प्रज्ञा पर भरोसा रखते हैं। हम पढ़ेंगे याकूब का पत्र अध्याय दो में लिखा हुआ, उसके वाक्य पांच में, प्यारे भाइयों सुन लें, क्या ईश्वर ने उन लोगों को नहीं चुना है जो संसार की दृष्टि में दरिद्र हैं, जिससे वे विश्वास के धनी हो जाएं?
ईश्वर ने उन लोगों को चुना है जो संसार की दृष्टि में दरिद्र हैं, जिससे वे विश्वास में धनी हो जाएं। लूकास के सुसमाचार के अध्याय चार उसके वाक्य अठारह में प्रभु यीशु कहते हैं कि पवित्र आत्मा मेरे ऊपर छाया रहता है, उसने मेरा अभिषेक किया है, उसने मुझे भेजा है जिससे मैं दरिद्रों को सुसमाचार सुनाऊं। दरिद्र ही सुसमाचार को सुन सकते हैं और समझ सकते हैं। ये दरिद्र कौन है? बच्चों जैसे लोग जो ईश्वर पर पूरी तरह से आश्रित हैं, ईश्वर की प्रज्ञा पर विश्वास करते हैं। मत्ती के सुसमाचार में भी हम पढ़ते हैं, उसके अध्याय अठारह वाक्य तीन में प्रभु कहते हैं, जब तक तुम बदलकर बच्चों की तरह नहीं बनोगे तब तक ईश्वर के राज में प्रवेश नहीं करोगे। बच्चों जैसे प्रभु यीशु के शिष्य बच्चों जैसे थे, सरल थे। इसीलिए प्रभु यीशु ने कहा, हे पिता, मैं तुझे धन्यवाद देता हूं क्योंकि तूने इन सारी बातों को बुद्धिमानों और समझदारों से छिपाया और मेरे बच्चों पर प्रकट किया। जब भी हम बच्चों की तरह पूरी तरह से सरल हो जाएंगे, सहज हो जाएंगे, ईश्वर पर आश्रित हो जाएंगे, तब हमें ईश्वर के राज्य के रहस्य समझ में आएंगे। आगे प्रभु यीशु कहते हैं, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौंपा है, पिता को छोड़कर कोई भी पुत्र को नहीं जानता। पिता ही पुत्र को जानता है और पुत्र को कोई और नहीं जानता। इसी तरह पिता को कोई भी नहीं जानता, केवल पुत्र जानता है और वही जिस पर पुत्र उसे प्रकट करने की कृपा करे। ईश्वर को जानने, अनुभव करने के लिए हमें यीशु के माध्यम की आवश्यकता है। यीशु पवित्र आत्मा के द्वारा हमारी बुद्धि को प्रकाशित करते हैं ताकि हम ईश्वर को जान सकें। यीशु के द्वारा हम ईश्वर को जानते हैं और यीशु को वे ही लोग जानते हैं जिन पर पिता प्रकट करता है। पिता किस प्रकार के लोगों पर प्रकट करता है? बच्चों जैसे लोगों पर प्रकट करता है, जो पिता पर आश्रित हैं, भरोसा रखते हैं। मेरे प्रिय भाई और बहनों, प्रभु यीशु आज के सुसमाचार के द्वारा हमें बताते हैं कि हम बच्चों जैसे बने, हम ईश्वर के सामने विनम्र बने रहें, जिससे ईश्वर का ज्ञान हम पर प्रकट हो जाए। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, जीवन के वरदान के लिए धन्यवाद देते हैं। आज के पहले पाठ में हमने मनन चिंतन किया मूसा की बुलाहट के बारे में।
मूसा बुलाया गया, उसका डर भगाया गया, वो पूरी तरह से सामर्थ्यवान बन गया। ईश्वर के सानिध्य ने, ईश्वर की उपस्थिति ने उसे शक्ति प्रदान की। उसी तरह हमें भी तेरे सानिध्य के द्वारा सामर्थ्य प्रदान करना। प्रभु यीशु हमें निरे बच्चों की तरह बना दे, ताकि ईश्वर का राज्य का रहस्य हम पर प्रकट हो जाए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद दीजिए। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए अनुग्रह का दिन बने, आशीष का दिन बने। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।